आज हम घर पर बनाने वाले हैं garlic bread. तो सबसे पहले तो मैं आपको इस बात पे मना लूँ, कन्विंस कर लूँ कि ब्रेड बनाना घर में बहुत आसान है। बस आधा कप हल्का गर्म पानी लेना है, ल्यूक वार्म, उसमें एक चम्मच शक्कर डालना, चीनी और अच्छे से घोल लेना। फिर ये है यीस्ट, तो ये ड्राई यीस्ट है, इसको दो चम्मच मैंने उसी पानी में डाल देना है, सूखा चम्मच इस्तेमाल करना है और अच्छे से घोल लेना है। यीस्ट और शक्कर दोनों ही बहुत अच्छे से पानी में डिज़ोल्व हो जाना चाहिए। जब ये अच्छे से घुल जाएगा तो हम इसको साइड में रख देंगे दस मिनट के लिए। अब उस दस मिनट में कुछ काम कर लेते हैं। ये बड़ा सा बर्तन लेना है, उसमें तीन कप मैदा चाहिए, यानी कि पाँच सौ ग्राम मैदा, आधा किलो। उसमें डालेंगे नमक, आधा से एक चम्मच आप नमक डाल दें इसमें और नमक के साथ इसको अच्छे से मिला लें। इसको भी साइड में रख देना है। अब garlic bread जब हम बना रहे हैं तो हमको चाहिए garlic, तो दो गठान हमने लहसुन छील के रखी है, उसको बेलन से इस तरीके से पहले क्रश कर लेना है। बहुत आसानी हो जाएगी आपको चॉप करने में, ये काफ़ी चपटे हो जाएंगे और बहुत ही नरम हो जाएंगे। अब बहुत आसानी से कटेंगे, तो बिल्कुल आप ये स्टेप कर लेना। उसके बाद चार पाँच मिनट आपको चम्मच चाकू इस पे चलाना है तेज़ तेज़ इस तरीके से, और ये बहुत बारीक बारीक कट जाएगा। वैसे आजकल घरों में चॉपर भी होते हैं, तो वो है तो उसका इस्तेमाल कर लें। तो ये बारीक बारीक लहसुन भी कट गया। तो दस मिनट हो चुके हैं और अब देखें कितना फ्रोथी और झाग बन चुका है हमारे यीस्ट में। बस इसी तरीके का होना चाहिए। अगर ये बना है तो परफेक्ट है हमारा यीस्ट और इस्तेमाल करने लायक है। अगर यहाँ पे ये पास नहीं हुआ, यीस्ट में खमीर नहीं उठा, तो आप इसको इस्तेमाल नहीं करना और समझ लेना ये ख़राब है। तो बस देखें कितना आसान था, हमने वो यीस्ट वाला पानी हमारे मैदे में डाल दिया। अब हमको एक कप भर के इसमें पानी डाल देना है बिना कुछ सोचे समझे। और एक कप पानी डालने के बाद भी अगर हमारा आटा गीला नहीं होता है, यानी कि जैसा हम आटा गूंदते हैं हमारी रोटी के लिए, उसको गीला होने से बचाते हैं, यहाँ उल्टा हिसाब है, हमको इसको गीला करना है। तो जितना भी आपको पानी लग रहा है उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही डाल के इसको थोड़ा सा गीला कर लें इस तरीके से। और अब हमने इसमें तेल डाला है। तेल सिर्फ इसलिए डाला है अभी कि हमारा बर्तन और हमारा आटा अलग-अलग हो जाए। ये देखें, अब हमको प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा तेल लगाना है। प्लेटफॉर्म पहले साफ़ रहना चाहिए, उसमें तेल लगा लें और उसको इस तरीके से इसमें पटक लें। अब हमको फिर से तेल चाहिए हाथों में, क्योंकि ये बहुत स्टिकी है तो ये हमारे हाथों में चिपकेगा और हमको अच्छे से आटा गूंदते नहीं बनेगा। तो अच्छे से दोनों हाथों में तेल लगा लेना है और अब इसकी बढ़िया से मालिश करनी है। समझ रहे हैं ना, देख रहे हैं कितने अच्छे से इस तरीके से ऐसे करना है, हल्के हाथ से, और इसको इस तरीके से स्ट्रेची करना है। मैदे में एक प्रोटीन होता है, ग्लूटीन नाम है उसका, उस ग्लूटीन को हम डेवलप करते हैं। तो आप आराम से घड़ी देख के पंद्रह मिनट इसकी मालिश करें। बस यही है एक राज जिससे हमारा ब्रेड अच्छा बनता है। पहला स्टेप ये था, पहला टिप ये था कि आटा थोड़ा गीला कर लेना। दूसरा ये है कि इसकी बहुत अच्छे से मालिश करना। That's it. सिर्फ दो ही स्टेप हैं जिसको अगर आपने अच्छे से फॉलो किया तो परफेक्ट ब्रेड बनेगी ही बनेगी। तो ये देख रहे हैं कितने अच्छे से एक स्क्रैपर लेके इसको मैंने ले लिया और इसी तरीके से बहुत आसानी से ये बंध जाएगा। दस मिनट में ही बंध जाएगा। उसके बाद भी आप इसको पाँच मिनट थोड़ी इसके साथ कसरत करें और जब ये इस तरीके से सेट हो जाए, स्ट्रेची स्ट्रेची सा हो जाए, तो ये हमको ऐसे इसको बांधना है और हमारे एक बड़े से बोल में रख देना है। ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा दें ताकि उसमें पपड़ी ना बने, है ना। तो ये तेल लगा के इसको अच्छे से ढांक दें किसी गीले कपड़े से या ढक्कन से। और अब हम एक घंटे बाद इससे मिलेंगे। तो अब एक घंटे तक हम बना लेते हैं इसकी सॉस। टमाटर में हल्का सा कट लगाएंगे ताकि इसको हम छील सकें और गर्मा गर्म पानी में इसको डाल के एक उबाल आते तक इसको रखेंगे। अब ये रहा मक्खन। तो एक जो डिब्बे वाला मक्खन आता है ना, तो उसका आधा ले लेना आप, यानी साठ रुपये का एक मक्खन का डिब्बा आता है, उसका आधा काट लेना आप और उसको हल्का सा गरम गरम पैन में डालेंगे तो ये पिघल जाएगा। बस इस पिघले हुए मक्खन में हमको garlic डाल देनी है, यानी हमारी लहसुन। तो बन गई हमारी garlic बटर। तो ये garlic बटर रेडी करके रखें आप पहले से, सारी प्रिपरेशन करनी होगी ना पहले से। तो ये देखें, ये हमारा पानी भी गर्म हो गया है, साथ ही हमारा टमाटर भी ऊपर से गर्म हो गया है। इतना गर्म हो गया है कि छिलका आसानी से निकल जा रहा है। तो बस सारा छिलका छील के इसको पीस लेना और पीस के रेडी कर लेना। तो ये भी हमारा एक स्टेप हो गया। अब एक कढ़ाई लेना है, उसमें डालना है तीन चम्मच तेल। उसमें सबसे पहले लहसुन डालना गर्मा गर्म तेल में और लहसुन को लाल कर लेना। जैसे ही हमारा लहसुन लाल होगा ना, अब हम प्याज डालेंगे इसमें। तो ये आधी प्याज है, उसको भी मैंने बारीक चॉप किया था, उसको भी इसमें डाल लेना। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, लहसुन और प्याज का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा। अब हमको इसमें डालना है टमाटर की प्यूरी। वो टमाटर जो हमने बढ़िया से पीसा था उसको डाल दें। फिर नमक, काली मिर्च, ज़ीरा पाउडर, लाल मिर्च कश्मीरी वाली डाली है मैंने, और टोमेटो केचप सॉस। सॉस की जगह आप दो तीन चम्मच शक्कर भी डाल सकते हैं अगर सॉस ना हो तो। तो मैंने शक्कर की जगह सॉस डाल दी है, तो उससे थोड़ा सा फ्लेवर मुझे लगा ज़्यादा अच्छा आएगा, लेकिन ऐसा कुछ खास लगा नहीं मुझे बाद में। ये है ऑरिगेनो, ऑरिगेनो भी आप डाल दें इसमें, और चिली फ्लेक्स वगैरह हैं तो वो भी डाल दें, और उसको सॉस को थोड़ा गाढ़ा होते तक पकाना है। तो ये सॉस ना बाज़ार में बड़ी महंगी मिलती है और ज़रा सी मिलती है, तो आप आराम से घर में बना लें इसको और आराम से एक हफ़्ता तो इस्तेमाल कर ही सकते हैं फ्रिज में रख कर।
अब ये हमारा जो गार्लिक बटर था उसमें मैंने धनिया की पत्ती डाल दी, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा और थोड़ा सा फ्लेवर भी बढ़ जाएगा। तो ये धनिया पत्ती ज़रूर डालिएगा, बहुत सुंदर कलर आता है हमारी ब्रेड में। अब ये स्टफिंग के लिए मैंने पनीर काट लिया है। मैंने 125 ग्राम यानी आधा पाव के करीब पनीर लिया था, शिमला मिर्च ली और स्वीट कॉर्न। आप इन सब वेजिस को बदल भी सकते हैं अपनी चॉइस के हिसाब से। अब एक घंटा हो चुका है और हमारी जो, हमारा जो आटा है वो दुगना हो गया है साइज़ में, डबल। ये देख रहे हैं ऊपर से कितना बढ़िया है। इसमें मैंने सूखा आटा छिड़क लिया है और इसका हवा निकालने के लिए इसको एक मुक्का मारा है। तो बस ऐसे ही आपको प्लेटफॉर्म पे ढेर सारा आटा छिड़क लेना है ताकि हमारा आटा जो है वो चिपके ना, वरना तुरंत चिपक जाएगा। ये बहुत स्टिकी होता है, हाथों में भी अच्छे से आप लगा लेना सूखा आटा और जहाँ पे आप ये काम करेंगे वहाँ पे भी लगा लेना। उसके बाद देखें मैं इसको किस तरीके से मोड़ रही हूँ, पूरा इस तरीके से हवा निकाल के उसकी बंद कर देना और इसके चार हिस्से कर लेना है। ठीक है, चार garlic bread बनने वाली है हमारी। चाहे तो आप पिज़्ज़ा भी बना सकते हो एक आध ब्रेड का पोर्शन का, ठीक है, बहुत सेम टू सेम ही है सब, चाहे तो आप पिज़्ज़ा बना लें चाहे ब्रेड बना लें। अब ये देखें मेरे को एक बड़ा सा बर्तन चाहिए, उस बर्तन में एक और बर्तन चाहिए ताकि थोड़ी ऊंचाई बढ़ जाए और ढक्कन लगा दें, फुल फ्लेम पे रख दिया है। और अब एक प्लेट ले लेना। ये कांच की प्लेट मेरे पास थी, लेकिन अगर आपके पास एल्यूमिनियम की प्लेट है ना तो वो बेस्ट होती है, उससे ना नीचे से भी बहुत अच्छे से सिकेगी आपकी ब्रेड। अब उसमें लगा लेना तेल, अच्छे से लगाना तेल, वरना ये हमारी ब्रेड चिपक सकती है। अब इस ब्रेड को रखना, देखें ना इसमें बेलना है ना कोई मसला है, बहुत आसान है ना। रोटी से भी बनाना आसान है इसको, क्योंकि रोटी को तो एक एक रोटी को हाथ से बेलना पड़ता है, यहाँ हमको हाथ से ही फैला देना है। यहाँ पे अब अंदर लगाएंगे हम हमारी गार्लिक बटर, है ना, कितना आसान है ना। गार्लिक ब्रेड बटर लगा लेना है अंदर में, फिर हमने जो सॉस बनाई है उसको लगा लेना है अंदर में। जो सारी स्टफिंग हमने काट के रखी थी अब उसका नंबर आने वाला है। वो स्टफिंग आप अपने हिसाब से भी चेंज कर सकते हैं, अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो चिकन वगैरह भी डाल सकते हैं उसमें, और पनीर की जगह कुछ भी डाल सकते हैं आप। तो ये देखिए मैंने तो पनीर डाला है, बहुत ही बढ़िया लगा था, और एक्चुअली में पनीर इन सब चीज़ों के साथ बहुत अच्छा लगता है। अब ये रहा अमूल का मोज़रेला चीज़, ये जो स्ट्रेची खिंचता वाला चीज़ है वो है। अगर ये ना मिले तो प्रोसेस चीज़ भी डाल लेना, कोई मसला नहीं है, टेस्ट उसका भी अच्छा आता है, मतलब वो जो स्लाइस आती है वो डाल लेना। उसके बाद हमको इसको इस तरीके से पलट के बंद कर देना है और ऊपर में भी हमको गार्लिक बटर लगा लेना है। अच्छे से गार्लिक बटर लगाइए ऊपर में। फिर ये देखें इस तरीके का जब दिखने लगेगा ना तो उसमें हल्के हल्के हाथ से कट्स लगाना है, पूरा ना काट देना भाई, इसको सिर्फ ऊपर ऊपर से हल्का हल्का काटना है, नीचे से नहीं कटना चाहिए ये। तो एकदम हल्के हाथ से इसमें ऐसे कट्स लगा लेना। फिर ये है ऑरिगेनो और ऊपर से मैंने चिली फ्लेक्स डाला। ये सब चीज़ें बाज़ार में आसानी से मिल जाती है, पाउच भी मिलते हैं इसके दस दस रुपए के, वो भी यूज़ कर सकते हैं आप।
तो हमारा जो बर्तन है, बड़ी सी कढ़ाई है, वो गर्मा गर्म हो चुकी है। उसमें एकदम हाथ बचाते हुए रखना आप, और क्योंकि वो गर्म है, इसमें जल भी सकते हैं। और अब आराम से इसको 25 से 30 मिनट तो मिनिमम लगने वाले हैं पकने के लिए। और 20 से 25 मिनट बाद ये देखें कितना सुंदर कलर आ गया है हमारी garlic bread का, और बहुत ही बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी थी। ये जो हमारा आटा थोड़ा सा गीला सा बना था ना, याद है आपको हमने गीला गीला सा आटा बनाया था, वो मैंने बनाया इसलिए था ताकि हमारी ब्रेड सॉफ्ट बने। और अंदर से देखिए कितनी ज़्यादा फिलिंग है इसमें और कितनी ज़्यादा चीज़ है। बहुत ही परफेक्ट बना था। प्लीज़ लाइक कर दें।